एथिकल हैकिंग फ्री में सीखने के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारे यूटूब चैनल को और नए वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए क्लिक किजिए बैल आइकन पर हैलो फ्रेंड्स मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ टेक्चिप यूटूब चैनल में जहां मिलती हैं आपको एथिकल हैकिंग और साइवर सेकूर्ट से जोड़ी कई में जान करी हैं वो भी हिंदी में दोस्तो ये मेरा एथिकल हैकिंग लर्णिंग के बारे में चोथा पार्ट है तो अब तक हमने इस स्रीज में बात की कि इंडिया में एथिकल हैकिंग के स्कोप के बारे में दूसरे पार्ट में हमने देखा कि एक अच्छे एथिकल हैकर कैसे बन सकते हैं तीसे पार्ट में ह पार्ट बना दा था, जिसमें हमने certification के बारे में बात की, तब मुझे लगा कि कई लोग ये सवाल करेंगे कि क्या ethical hacking के लिए certificate की जरूरत होती है, हम ये सब google से online भी सीख सकते हैं, कई लोगों ने इसके बारे में comment भी किये, कि certification की कोई जरूरत नहीं होती, ये online भी सीखा जा स तो पहले बात करते हैं कि ये किन लोगों के लिए जरूरी है और क्यों यदि दोस्तो आपका सपना है कि आप ethical hacking में एक बड़ी company में या अच्छी job चाहते हैं तो आपके लिए degree, diploma जो certificates मैंने आपने तीसरी वागवाली वीडियो में बताई थे ये आपके लिए बहुत जरूर होथ ही नहीं होती ये कपके बंद हो गए होते सब गूगल से ये online सीकर ही अच्छी job प्राप्त कर लेते आप जानते ही होंगे दोस्तो कि college, university और institute से जो प्रत्वार शाली बद्यारती हैं उनको बड़ी-बड़ी companies वहीं से हायर कर लेती हैं वो वी एक अच्छे package पर तो दो जो इसके पास MCA, CEH, Red Hat और Cisco जैसे certificates और degree हैं अब एक अच्छी company में ethical hacker और cyber security experts की एक रेकेंसी निकलती है तो दोनों नहीं इस job के लिए apply किया दोनों ही freser है तो दोस्तो apply करने का पहला step क्या है वो है resume तो Google से सीखने वाला resume में क्या लखेगा कि मैं ethical hacker हूँ, cyber security expert हूँ, मैं पहले बताया कि ethical hackers की job limited ही होती है तो HR सबसे पहले प्रात्मिक्ता Google से सीखने वाले को नहीं बलकि उसे देगा जिसके पास वो सारी degrees और certificate है, अब वले ही वो knowledge में उस Google से सीखने वाले से कम हो, तो दोस्तो यदि आप secure future चाहते हैं तो आपको ये degree और certificates लेने ही पड़ेंगे मैं आपको बताता हूँ कि Google से या online सीखने से क्या नुकसान हो सकता है आपको, आप Google से सीख रहे हैं तो आप केवल वो ही topic पर ध्यान दोगे जो आपको अच्छे लगते होंगे, तो Google से केवल आप वो ही सीख पाओगे जो आपकी समझ में आ सकता है, जो topic आपकी समझ में न बारे में, आपने उसके बारे में पढ़ा, आपकी समझ में नहीं आया, आप उसको छोड़ देंगे, पर आपको दोस्तो नहीं पता कि इस topic की कितनी एहमियत है और आप दूसरे topic पर चले जाएंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ आपका पैसा नहीं लगा हुआ, नहीं आपको फेल होने का डर है, आपको एक्जाम में भी पास होना है, तीसरा, आपको समझाने के लिए वहाँ अच्छी फैकल्टी और टीचर्स भी हैं, चोथा, आपके friends, आपके class matry हैं, जिनके साथ आप ये problem discuss कर सकते हैं, और उनके बीच में competition भी रहता है, आगे निकलने का, तो कि भी इच्छा होगी कि आप उनसे आगे निकले, तो आप अपने पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान देंगे, जिससे कि आप कटिन से कटिन टॉपिक को बड़ी आसानी से समझ पाएंगे, पर दोस्तों ये गूगल से ये सब नहीं हो पाता, क्योंकि दोस्तों यहाँ आप स मंजल तक पहुँचा सकता है, तो आपको जीवन में सफल होना है, तो अपना गूरु अवश्य बनाईए, उनकर सम्मान कीजिए, आपको बहुत कुछ सेखने को मिलेगा, आपने ये कवीर का दोहा, सुनाई होगा कि गूरु गोविन दोहु खड़े, काके लागु उपाए बलिहारी गुरु आपने गोविन दियो बताए, यदि आपको गोविन तक यानि अपनी मंजल तक पहुँचना है, तो आपको यहां तक केवल आपका गुरु ही आपको पहुचा सकता है, यदि आप गूगल के बरोस से रहे, तो भटक जाओगे, आप अपने लक्ष के इर् पर चला जाए, या ग्राफिक डिजाइन पर चला जाए, तो आप फिर उसे सीखने लगेंगे, तो दोस्तो, दो-दो किस्ति उपर पैर रखकर मंजल तक नहीं पहुचा जा सकता, आप घर के रहोगे ना घाट के, इसलिए दोस्तो, मैं आपसे फिर कह रहा हूँ कि गूगल पर डिपेंड मत होईए, गूगल से केवल साहता लीजिए, यदि आप गूगल पर डिपेंड हो गई, तो फस्स जाओगे, जैसा कि मैं आपको बताया कि आप केवल उन्हीं टॉपिक पर ध्यान देंगे, जो आपकी समझ में आएंगे, आप मालीजी आपने गूगल से सीख रखा है, आपने अपने रिजियूम में बहुत कुछ लिख दिया, किसी कंपनी ने इंट्रुव के लिए आपको बला लिया, और इंट्रुव में उसने उन्हीं टॉपिक के बारे में पूछ लिया, जो आपके समझ में नहीं आए, जो आपने छोड़ दिये थे, आपके आप गूगल तो खोल नहीं सकते, तो आप क्या बोलोगे, कि मैं यह करतो लोगा पर अभी नहीं कर सकता, क्योंकि दोस्तों वहाँ आपके साथ गूगल नहीं है, तो दोस्तों गूगल हर समय आपके साथ नहीं रह सकता, आपको अपने उपर डेपेंड होना पड़ेगा, प फिर भी वो आज बड़ी वड़ी companies के मालिक हैं, अच्छा business setup किया हुआ है, कई बड़ी वड़ी applications और softwares बनाए हुए हैं, पर दोस्तों सच्चा ये वी है कि ऐसे लोग 1000 में से केवल एक या दो ही होते हैं, जिनका दमाग इसकाविल होता है, उनके लिए कोई degree या certificates की जरूर नहीं होती, पर सच्चा ये वी है कि ऐसे लोगों को भी कई companies reject कर देती हैं, उनको job नहीं मिल पाती, फिर वो अपने talent के दम पर उस company को भी पीछे छोड़ देते हैं, जिसने उनको reject कर दिया था, आपको ऐसे बहुत उदाणन देखने को मिल जाएंगे, तो यदि आप पर गूगल से, बुक से, ओनलाइन से या किसी की नोट से भी ये सब को सीख सकते हैं, तो बस दोस्तों ये वीडियो काफी बड़ा हो गया है, वैसे दोस्तों इसका पांच वाग भी जल्दी आएगा, वहां और वी इंटरस्टिंग टॉपिक पर बात करेंगे, तो यदि आ आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, धन्यवाद, आपका दिन शुब हो